जैसे के मैं मालूम है कि Search Engine Optimization Digital Marketing के अंदर एक Service है या इसके अंदर एक category consider की जाती है तो इसको देखना जरूरी है कि ये broader perspective में कहाँ fall करती है या इसका difference क्या है बाकी different categories में सो सर्च का normally मकाबला किया जाता है social के साथ कि सर्च और social में क्या difference है तो दोनों ही चुके digital marketing के अंदर आती है तो मेरा ये मानना है कि इसको clear करना बहुत जरूरी है कि सर्च या SEO कहाँ पर fall करती है और social कहाँ पर fall करती है और दोनों क्यूज उस होते है और दोनों का link डेशर मार्गरिंग से कैसे है एक गलती जो लोग करते हैं वो ये कि वो समझते हैं कि किसी एक factor को करने से या किसी एक service को करने से वो बहतर हो जाएंगे जबकि ऐसा नहीं होता आपका user मुक्सी जर्नी के साथ आता है वो आपको Google पे धूंडता है वो अपनी information सर्च करता है Google में आप उसको मिलते हैं वो आपकी website पे आता है आपकी website पे आके वो आप उसको अच्छे लग जए या आपकी website उसको अच्छी लग जए वो आपको चाहता है कि वो follow करे वो follow कहां करना चाहता है कि बजाए इसके कि वो हर बार आपको Google में धूंडे अब वो चाहता है कि आपका जो content है वो उसको खुद मिलना शुरू हो जाए तो वो देखता है कि आप कौन-कौन से social media platform पे हैं या कौन-कौन से social media platform वो खुद use करता है तो for example मैं अगर एक doctor को मैं मुझे दर्द है और मैं doctor search करता हूँ तो भी doctor की website मिल जाती है अब मुझे वो doctor 5-6 website देखने के बाद मुझे एक website अच्छी लगी मुझे वो doctor अच्छा लगा उसके सब चीज़ें पसंद आई अब मैं चाहाँगो कि उसको मैं save कर लूँ लेकिन मैं फिर ये भी चाहाँगो कि मैं उसको follow भी करूँ तो मैं उसकी doctor की website से मैं कोशिश करूँगा कि इसको channels देखूँ कि वो कहाँ-कहाँ पर exist करते हैं for example वो facebook पे हो सकते हैं वो twitter पे हो सकते हैं और youtube पे हो सकते हैं मैं उनकी जितने channels मैं use करना चाहता हूँ या मैं follow करना चाहता हूँ मैं वहाँ जाके उनको follow कर लूँगा और होगा यह कि next time जब वो अपना content अपडेट करेंगे मुझे वो content मेरी facebook पे मिलना शुरू हो जाएगा अब यह दोनों चीज़े हम digital marketing के अंदर fall करती हैं लेकिन इसका difference बड़ा important है difference यह कि लोग जो गलती करते हैं मुझते हैं कि सिर्फ SEO करने से हम successful होजेंगे या सिर्फ social media करने से हम successful होजेंगे या digital marketing में हम बाकी काम करेंगे यह दो नहीं करेंगे या यह दो करेंगे बाकी नहीं करेंगे यह गलत है आपको हर चीज़ करनी है लेकिन हमें search marketing के perspective से हमें यह देखना है कि audience कहां पर है So follow the audience is a golden rule Follow the audience का मतलब यह है कि आप अपनी audience को देखते हैं कि वो कहां पर है So दर्द कितने लोगों को होता है वो एक बड़ी audience है कि दर्द किसी को भी हो सकता है डॉक्टर कोई भी धून सकता है अब वो किस डॉक्टर को बसंद करते हैं उस डॉक्टर की एक fan falling बन जाती है जिसके ओपर वो social media के ओपर उसको follow करना शुरू कर देते हैं So normally search एक बड़ा medium है क्योंकि वो ज़्यादा लोगों को target करता है वो ज़्यादा broader category है किसी को भूक लगी है तो वो restaurant सर्च करेगा और restaurant में अगर आपका restaurant है तो आप restaurant की search में rank करना शुरू हो जाएंगे किसी को दर्द हो रहा है किसी को medical services चाहिए वो doctor सर्च करेगा, clinic सर्च करेगा वो आपको नहीं पता या उसको नहीं पता कि doctor कोई भी वो exist करता है उसको ये पता है कि उसको दर्द हो रही है और उसको एक अच्छा doctor चाहिए वो जब आपको देख लेगा तब वो आपसे मानूस होके वो आपसे चाहेगा कि आपको follow करे तब आपकी social media active होती है तो हमें ये देखना है कि ये बड़ी audience को हमने नहीं छोड़ना हमें जो नाम से जानते हैं वो तो हमें follow भी कर लेंगे वो हमारी website डिरेक्ट भी visit कर लेंगे लेंगे जो हमें नाम से नहीं जानते जिनको जरूरत है जिनको intent है intent मतलब जिनकी चाहत है एक particular चीज़ को धूनने की हम चाहते हैं कि हम उनको मिल जाए तो अगर कोई चीज़ सर्च कर रहा है और वो मेरा target customer है तो हमें SEO के दहार उन तक पहुंचना है ताके हम उनको मिल जाएं और फिर उसके बाद हम बाकी marketing activate कर सकते हैं for example जब वो मेरी website पे आ जाए तो मैं उसको email भी subscribe करा सकता हूँ मैं उसको ये भी कह सकता हूँ कि आप हमें Facebook पे follow करें Instagram पे follow करें या YouTube पे हमारी वीडियोस देखें लेकिन ये तब possible है जब actually मुझे एक user धून लेगा जो मुझे जानता है वो तो direct आ जाजेगा और वो शायद follow भी कर लेगा लेकिन जो नहीं जानता वो एक बड़ी audience है हमें search ये मौका provide करती है कि जब कोई search करता है हमें उसकी intent समझ आ जाती है कि ये क्या धून रहा है और अगर ये हमारी target audience है तो हमें SEO के थाइद उन लोगों के लिए rank करना है खुद को और उन के लिए हमें available होना है तो ये सारी शीज़ें इन parallel काम करती है लेकिन चुँके search एक बड़ी category है हमें search पे ज़्यदा focus करना है search से audience आएगी तो हम बाकी channels को activate करेंगे और अगर search से audience नहीं आई तो हम 4-5 लोगों को 10 लोगों को या 100-1000 जितने भी लोगों को हम पहुंच सकेंगे जो कि एक limited reach है वो सिर्फ उनी तक हमारा message जाएगा लेकिन अगर हम intent पे focus करेंगे तो ये होगा कि जिस जिस को जरूरत है वो वो हमें धूंट सकेगा और ज़रूरत के ताहर जब हमारे से वो relationship बिल्ड हो जाएगा वो हमें follow करेंगे और follow करने के साथ हम बाकी चीज़ेंगे उनको campaign भेजेंगे उनको email marketing करेंगे उनकी हमारे को option प्रमोशन आ रही है हमारे को event आ रहा है वो सारी चीज़ें बाहर में possibility है so search is a big medium ये चीज़ understand करते हुए हम इसको आगे लेके चलेंगे